तो इस वूडियो में जो हम maximum zoom टेस्स करने माले galaxy S21 FE snapdragon 888 variant versus galaxy S21 FE exynos 2100 तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ लो लाइट सिनेरियो है आउटडोर पे हुँ तो पहले जो करते हैं 3x zoom और यह सामने जो हमारी यह building दिख रही है आपको यह अशारेश करके लिखा यह अल्मोस जो एक किलोमेटर दूर है तो दोनों पे जाते हैं अभी up to 10x तो यहाँ पर आप 10x पर देख सकते हो दोनों को तो इस तरह से जो दोनों 10x पर आपको देखने मिलते हैं लेते एक photo 10x पर तो आपको noise थोड़ा ज़ादा देखने मिल रहा होगा हमारे Snapdragon variant में लेकिन जैसे हम यहाँ पर आप photo देखोगे तो यहाँ पर देख सकते हो 10x जूम में दोनों की photo किस तरह से आपको देखने मिलते हैं तो यहाँ पर जो Exynos ने 10x पर अच्छी photo ली है तो अभी करेंगे इसे 30x 30x तक जूम करेंगे दोनों को अगें सेम बिल्डिंग त अशारेज इसे लगते हैं सेंटर में और फोटो लेते हैं तो जो हमारा Exynos से इमीचेटली जो है लॉक कर लेता है उस चीज़ पर और जो शेकिने से रोग देते हैं आप देख सकते हो स्नाप ड्राइगन अभी भी शेक हो रहा है तो अभी करते हैं फोटो क्लिक तो दोनों में फोटो क्लिक की है तो यहाँ पर आप देख सकते हो 10x 30x जूम नाइट में तो यहाँ पर क्वालिटी वाइज मैं कहूंगा जो Exynos की जो क्वालिटी वो बेटर निकल के आती है as compared to to snapdragon 888 snapdragon को जो है software update की जरुरत है मैं कहूंगा कई पर भी मैं चेक कर रहा हूँ मतलब बहुत सारे scenarios में यह night में specially तो जो हमारा snapdragon है उतना जादा optimize नहीं देखने मिल रहा है as compared to यह जो यह Exynos 2100 है वो यहाँ पर अगेन एक बार try करते हैं आप देख सकते हैं एक बार इसने lock कर दिया तो यह रुख जाती इमेज अच्छे से stable रहती है लेकिन जो snapdragon है यह देखिए exposure shift होता रहता है stable नहीं रहती इमेज 30x पर इसमें जो software update से चीज़े जो है fix हो सकती है अभी हाँ मैं handle यहाँ फोटो ले रहा हो तो दोनों पर handle लिए फोटो मैंने तो यहाँ पर handle सामने वो बिल्डिंग इतने दूर आपको देखने मिलते अल्मोस्ट एक किलोमेटर है तो उस तरह से आप एक किलोमेटर से इतना जो है जूम कर सकते हो दोनों फोन में और quality अभी जो है लाइक कर से तो चैनल को सब्सक्राइब कर से तो मिलते आगले वीडियो माँ